कुपोशनता एक अभिशाप है कुपोशनता किसी भी रास्ट की प्रतिवा एम प्रतिस्ठा को परभावित करती है। जिससे हमारे सरीर की जो अवशक्ता है उर्जा की हमारी प्रोटीन की या हमारी वसा की अवशक्ता है उसको आपूर्ति करने का प्रियास किया गया है। साथ 75 ग्राम आपको फल वाली सब्जियां और 100 ग्राम जड़ एम कंद की सब्जियों के इस्तेमाल की सिफारिश की जाती है। अगर ये सब्जियां स्वस्थ हैं और बहतर तरीके से उगाई गई हैं यानि के आप अगर इन सब्जियों को या कुछ फलदार वरक्षों को शुम उगा करके अपने पोशन में सम्मिलित करते हैं तो इससे आपके पोशन की गुनवत्ता एम उसका सुधार होता है। मोसम के अनुरूप हमारे किसान भाई या हमारे सहरी छेतर के उभोगता न्यूट्री गार्डन का विकास कर सकते हैं। आत्यदार सब्जियां, जड़दार सब्जियां या वो सब्जियां जिनमें पोशनता की द्रस्टी से आत्यदिक पोशन हैं जैसे लेट्यूस है, ब्रॉकली हैं, इनको उगाने के लिए अपनी ग्रहवाटिका में समलित करें। सब्जी फसलों के साथ साथ हमारे सहरी चेतर के लोग अपने ग्रहवाटिका में सब्जी के रूप में पपीता, जीदार केला, फलदार वरक्षों में निम्बू, किन्नू, करोंदा, इस प्रकार के फलों का भी समायवजन किया जा सके हैं। अपनी ग्रहवाटिका में जिससे उसके न्यूटिशन का इस्तर और अधिक बहतर बन जाता है। तो ऐसे में अगर आपके पास बालकनी है और आपकी रूची है तो आप पत्तेदार सब्जियां जिसमें मेथी है, पालक है, धनिया है, पुदीना है को आप हेंगिंग बास्केट के रूप में उगा सकते हैं या वर्टिकल गार्डनिंग के लिए आप अपनी बालकनी में लोहे की आकरतियों के या वुडन के आप एक फ्रेम का विकास कर सकते हैं, उसमें वांचीत आकार के गमले या प्लास्टिक की ट्रे रख करके आप सब्जियों का उत्पादन कर सकते हैं और इस दिसा में सहयोग देने के लिए भारतिय किर्शिय नुसंधान संस्थान की बी पूसा संस्थान में पूरे वर्स इस प्रकार के मोडल का परदर्शन भी किया जाता है और हमारे जो सहरी चेतर के लोग हैं, ग्रामीन चेतर के लोग हैं, उसको आकर के कभी भी किसी भी कारी दिवस में उसका फर्मन कर सकते हैं